उधर हरिद्वार में दो कावडियों को गंगा नदी में डूबने से बचाया गया गंगा के बीच बने इस टापू पर जो पांच लोग दिख रहे हैं उनमें से तीन बचाने वाले हैं और दो वो लोग हैं जो नहाते वगत बहकर यहां पहुंच गए रसी के साहरें दोनों को बचाने का ओपरेशन शुरू हुआ एक कावडियों को एक सुरक्षा कर्मी ने पकड़ा और दूसरे को दो सुरक्षा कर्मियों ने फिर धीरे धीने करके गंगा की इन लहरों से बचा कर बाहर निकाला गया हरकी पौडी मेला इलाके में जल पुलिस की तीम टीमे लगी हुई है और अब तक पानी में डूबने से दो दर्जन लोगों को बचाया गया है